Hello my dear students, आप सभी इंजीनियर्स के लिए एक गुड न्यूज़, और वो ये कि जैसा कि आप जानते हो अभी एसएससी में जेई की एग्जामिनेशन हुई थी 5, 6, 7 जून को। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी एग्जामिनेशन दिया है वो बच्चे अपने रिजल्ट की वेट में बैठे हैं। आंसर की रिलीज हुई तो वहां पर वेट है कि कितनी कट ऑफ लगेगी मैम। तो आप सभी को इस क्रम में बता दूं, एक एसएससी की तरफ से एक नोटिस आया है जिसमें आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज इंक्रीज कर दी गई हैं। जी हाँ, एक बहुत बड़ी गुड न्यूज है, आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज इंक्रीज हुई हैं। क्या क्या चेंज आया है नंबर ऑफ वैकेंसीज में, कि, किस किस डिपार्टमेंट में बढ़ी है, किस किस ब्रांच की बढ़ी है, वो मैं आपको आपको यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन दे दूं। ये जो आपका पहले अगर आपने देखा हो, जब आपने ये फॉर्म फिल किया था आपने अपने अप्रैल में, तो आपकी पहले वैकेंसीज जो थी वो थी टोटल 968। जी हाँ, पहले जो वैकेंसीज थी my dear students, सारे डिपार्टमेंट्स को मिला के पहले आपकी टोटल वैकेंसीज थी 968, लेकिन इस वैकेंसीज में दो डिपार्टमेंट, मतलब डिपार्टमेंट एक लेकिन ब्रांच दो, उसमें ना कुछ ब्लैंक छोड़ा गया था और बोला गया था कि ये वैकेंसीज नोटिफाई की जाएंगी सून। और वो डिपार्टमेंट हमारा कौन सा था, वह वो था हमारा एमईएस का। जी हाँ, वो हमारा कौन सा था, एमईएस का, मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज का, जिसमें ना तो सिविल की वैकेंसीज बताई गई थी ना ही इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की वैकेंसीज बताई गई थी। तो अब वो वैकेंसीज उसने नंबर ऑफ वैकेंसीज बता दी हैं और उन नंबर ऑफ वैकेंसीज में कितनी कितनी बताई हैं ये भी आपको बता दूं। एमईएस में सिविल की उसने आपकी 489 टोटल वैकेंसीज बोली हैं, 489 टोटल सिविल के लिए, और टोटल इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की एमईएस में 350 वैकेंसीज उसने नई एड ऑन की हैं। इन 489 प्लस 350 को आपकी पुरानी के साथ एड ऑन कर दें तो 1800 के करीब जाती हैं, लेकिन यहां पर अब जो टोटल वैकेंसीज हैं वो जा रही हैं 1765। इसका मतलब कुछ डिपार्टमेंट्स में दो तीन वैकेंसीज कुछ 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 कम भी की गई हैं। जी हाँ, जो जहां पर पहले आपकी आ, कई डिपार्टमेंट्स में, जैसे मैं आपको बताऊं कहीं पे 92 थी तो वो 90 कर दी गई हैं या 94 का 92 कर दिया गया है। तो पहले लेकिन आपकी टोटल वैकेंसीज 968 थी, अब आपकी वैकेंसीज 1765 आ चुकी हैं। मतलब जिस डिपार्टमेंट में नहीं बताया था उसी डिपार्टमेंट में सबसे ज्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी निकल के आई हैं। तो अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, अब इंतजार रहेगा आपके कट ऑफ और आपके सिलेक्शन का। तो I hope so कि सभी का एग्जामिनेशन अच्छा गया होगा और अच्छा अच्छा रिजल्ट आपका आएगा। तो एक गुड न्यूज के साथ इस सेशन को यहीं पर रखती हूँ कि आपकी SSC JE की वैकेंसी 968 से 1765 हो चुकी है। ऐसी इंफॉर्मेशन के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा KGS engineers YouTube channel पर। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए इसी चैनल को। Thank you very much.